हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apna Study Lecture में। मैं हूं Anil Yadav, आपके साथ हाजिर हैं एक नए और बहुत महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करेंगे सरकार ने दिया 2024 का सबसे बड़ा तोहफा, और आज इस वीडियो में चार नई योजनाओं के बारे में बात करेंगे। यानी लड़कियों के पढ़ने की बात करेंगे, उन्हें सरकार पूरा खर्च उठा रही है। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में यहाँ पे पाँच लाख तक का आपको लोन प्रोवाइड कर रही है। साथ ही साथ पेंशन राशन के बारे में भी बात करेंगे। यहाँ पे आप बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों को भी जानकारी मिल सके जो लोग उनकी जानकारी नहीं है। तो पूरे वीडियो में बने रहिएगा। भारत सरकार ने महिलाओं एवं छात्रों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उनकी बहुत सारी योजनाएं शुरू कर रही है, जो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लड़कियों को पढ़ाने का पूरा खर्च जो है उठाएगी सरकार। वहीं महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए यानी पाँच लाख तक का यहाँ पे लोन प्रोवाइड कर रही है, जिससे आप खुद अपना काम शुरू कर सकें, किसी पर निर्भर ना रहें, जिससे आपको यहाँ पे जिस तरह से महिलाओं को जिस नज़र से देखा जाता है उनके नज़रिए में बदलाव हो सके। तो यहाँ पे सरकार ने बहुत बड़े अपडेट प्रोवाइड किए हैं। करोड़ों महिलाओं को लॉटरी लगने जा रही है। सरकार की तरफ से महिलाओं को अगले महीने जो फ़ायदा मिलने वाला है वो से जानकर आप दंग रह जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे सरकार ने बहुत बड़े इनिशिएटिव चालू किया है। ठीक है, वहीं पे चार नई योजनाओं की शुरुआत कर रही है, जिसमें आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। पहली योजना के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आपको बता दें कि प्रधानमंत्री गैस कनेक्शन यानी उज्ज्वला गैस सिलेंडर के माध्यम कनेक्शन दिया जा रहा है। यहाँ पे कनेक्शन उन्हीं महिलाओं को दिया जा रहा है जिनकी उम्र 18 साल है, भारत की नागरिक हैं। तीसरा, आपके पास क्या होना चाहिए, पास आधार कार्ड होना चाहिए, पासबुक होनी चाहिए और साथ ही साथ ई श्रम कार्ड होना चाहिए। अगर आपके पास Aadhaar card, passbook, bank passbook और यहाँ पे आपका ई श्रम कार्ड नहीं है तो आपको ये सुविधा नहीं मिलने वाली है, जो कि सरकार कैंप लगाकर आपको प्रोवाइड कर रही है। यहाँ पे उन्हीं महिलाओं को दिया जा रहा है जिनके पास अभी तक कनेक्शन नहीं है, यानी उज्ज्वला गैस सिलेंडर के माध्यम से यहाँ पे अभी तक नहीं है, उन्हीं लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा है। अभी तक सरकार ने 10 करोड़ महिलाओं को ये योजना से लाभान्वित कर दिया है। तो अब आगे इसकी जो योजना है आगे और लोगों को देना है सरकार के द्वारा, तो आप जो है कि अभी तक नहीं मिला है तो आप इसका कनेक्शन करा लें। मात्र चार सौ पचास रुपये में आपको यहाँ पे सिलेंडर प्रोवाइड कराया जाएगा। साथ ही साथ जिनके पास ये सिलेंडर नहीं है उन्हें नौ सौ तीन रुपये में ये सिलेंडर प्रोवाइड कराया जाएगा। तो वो महिलाएं जो कि बीपीएल श्रेणी में आती हैं, गरीब हैं, उन्हीं लोगों को ये सारी सरकारी योजनाएं प्रोवाइड कराई जा रही है। मुख्यमंत्री लखपति दीदी योजना के तहत सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर, गरीबी रेखा से नीचे जीवन व्यतीत करने वाले बीपीएल कार्ड धारकों महिलाओं को यहाँ पे पाँच लाख रुपए का अपना काम करने के लिए शुरू कर रही है सरकार है आपकी।
उत्तराखंड की। यानी उत्तराखंड की सरकार ने यहाँ पे महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पाँच लाख रुपए का लोन प्रोवाइड कर रही है, जिससे वो अपना कढ़ाई, बुनाई इत्यादि काम शुरू करके या कोई और काम करना चाहती हैं, दुकान लगानी चाहती हैं किसी का, तो वहाँ पे अपना लगा सकती हैं, खुद का काम करके अपना रोज़गार पैदा कर सकती हैं। तो यहाँ पे महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार ने यहाँ पे पाँच लाख रुपए का इनिशिएटिव चालू किया है, जो उन्हीं महिलाओं को मिलेगा जो कि उत्तराखंड की हैं और उत्तराखंड की महिलाओं को जो कि एसजीएस के माध्यम से यानी स्वयं सहायता समूह के माध्यम से यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराया रही है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत सारी जानकारी आपको दूर दे रहा हूँ जो कि आपको शायद ही कहीं मिलती हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मुख्यमंत्री लखपति दीदी योजना जो कि आपको उत्तराखंड की सरकार के द्वारा प्रोवाइड कराई जा रही है। नेक्स्ट योजना के बारे में बात करते हैं। सरकार की तरफ से गरीब परिवार से जुड़ी बहन बेटी पुत्री के लिए सबसे बड़ा तोहफा ये है कि उन्हें पढ़ने के लिए यहाँ पे सरकार पूरा खर्च उठा रही है। यानी अब लड़कियों को पढ़ने में जो उनके माता-पिता गरीब हैं, नहीं पढ़ा पा रहे हैं, तो सरकार पूरा खर्च उठाने के लिए तैयार है। सरकार है राजस्थान सरकार, नई सरकार बनी है यहाँ पे भजन लाल शर्मा के द्वारा यहाँ पे जो कि ये योजना शुरू की गई है। अब इसमें क्या है कि बेटियों को पढ़ने के लिए अगर कक्षा छठी पास करती है तो यहाँ पे छः हज़ार रुपये का, वहीं कक्षा नौवीं में जाती है यानी आठवीं पास करके तो यहाँ पे आपको नौ हज़ार रुपये का, और उसके बाद दसवीं कक्षा पास करती है तो यहाँ पे दस हज़ार रुपये सरकार उनको जो कि दे रही है, एक मुफ्त उनको उनके अकाउंट में सीधे ट्रांसफ़र की जाएगी ये सारे पैसे। वहीं बारहवीं पास करती है तो यहाँ पे चौदह हज़ार रुपये का उन्हें जो कि सरकार के द्वारा बेनिफिट दिया जा रहा है। वहीं प्रोफेशनल कोर्स करने के लिए उन्हें यानी किसी प्रकार डिग्री, डिप्लोमा, बीटेक या किसी प्रकार का कोर्स कर रही है तो वहाँ पे सरकार उसे पचास हज़ार रुपये का जो कि उन्हें पैसे दे रही है उनके आगे पढ़ने के लिए। ठीक है, वहीं इक्कीस साल के हो जाने पर उस लड़की को यहाँ पे एक लाख के और रकम दी जाएगी जो कि उसको उसके शादी के लिए या उच्च शिक्षा के लिए कहीं और पढ़ने के लिए जाती है तो वहाँ पे सरकार उसके लिए ये सारी सुविधाएँ प्रोवाइड कर रही है। ये है योजना जो कि लाडो प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत आती है। ये योजना जो कि राजस्थान सरकार की है। इसी प्रकार से लाडली बहना योजना भी है जो कि वहाँ पर भी लड़कियों को पढ़ने के लिए सरकार प्रोवाइड कर रही है। तो हम सारी योजनाओं के बारे में बात करेंगे जो सरकारी योजनाएँ होती हैं उन पर ही लगातार मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिन्हें लोगों को नहीं पता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे जानकारी आपको मिल जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार की तरफ से अगले पाँच वर्षों में निःशुल्क राशन ऐलान किया गया है, यानी आपको अब 2024 तक फ्री राशन प्रोवाइड कराया जाएगा, सॉरी 2028 तक यहाँ पे फ्री राशन प्रोवाइड कराया जाएगा जो कि सरकार द्वारा ऐलान कर दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे बात की जाए सरकार ने कोरोना काल में जिस आ, योजना को शुरू किया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत, तो वहाँ पे आपको सरकार जो कि राशन फ्री दे रही थी, ठीक है। तो वहाँ पे दो बार आपको राशन मिलता था, एक तो आपको फ्री मिलता था, एक आपको पैसे देने होते थे। लेकिन बाद में सरकार ने क्या किया था, दोनों फ्री कर दिया था। उसके बाद अब सरकार हर महीने आपको फ्री फिर से राशन देने वाली है, जो कि 2028 तक, जो कि 1 जनवरी से आपका चालू हो गया है ये आपका सिस्टम, ठीक है, सरकार की तरफ से। तो यहाँ पे सरकार आपको गेहूँ, चावल, चीनी, तेल, नमक आदि इत्यादि सरकार द्वारा प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। वहीं पे श्री अन्न के तौर पर बाजरा भी आपको प्रोवाइड करा जा रहा है, यानी गेहूँ तो आपको मिल रहा है, चावल भी मिल रहा है। अब चावल की मात्रा कम करके यहाँ पे बाजरा प्रोवाइड कराया जाएगा, जो श्री अन्न योजना के अंतर्गत आता है। 8 श्री अन्न योजना है, जिसमें से एक बाजरा भी शामिल है मोटे अनाज के तौर पर, क्योंकि मोटे अनाज को सरकार इस समय इस समय जो कि बढ़ावा दे रही है। यहाँ पे अगर बात की जाए पुरातन में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले यही 8 जो कि अन्न थे जिसका इस्तेमाल किया जाता था, सामासार, कोदौ, ये सारी चीज़ें जो कि सरकार यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है। वहीं बात करते हैं प्रदेश में समस्त पेंशन उपभोक्ताओं को सरकार की तरफ से पेंशन एक हज़ार रुपये तिमाही पर दे रहा है, जहां पर इसमें बढ़ोतरी भी बम्पर की गई है। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, यहाँ पे एक हज़ार रुपये से आपको 1500, यानी उसी प्रकार से हरियाणा हो आपका, हरियाणा में भी तीन हज़ार रुपये, यहाँ पे सत-, 2750 से सीधे आपका 3000। वहीं बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की, वहाँ पे भी 1500। मध्य प्रदेश की बात करते हैं 700 रुपये मिलते थे, अब यहाँ पे 600 मिलते थे, अब यहाँ पे एक हज़ार रुपये प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो बहुत सारे जो कि पेंशन भी आपकी बढ़ा दी गई है बहुत सारे राज्यों में। अगर अभी आप तक पेंशन नहीं पा रहे हैं तो पेंशन अपना चेक करवा लें। इसके लिए मैंने वीडियो भी बना रखा है कि अपना पेंशन कैसे चेक कराएं ऑनलाइन, खुद से मोबाइल से आप चेक कर सकते हैं। इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा तो जाके देख लीजिएगा। साथ ही साथ ये बात करेंगे कि पेंशन शुरू करना है, जैसे कि कुछ लोगों का पेंशन बंद हो गया है तो वो कैसे शुरू होगा, तो उसमें आपको केवाईसी करवाने होंगे। आपको क्या करना है, बैंक में जाना है, अपना केवाईसी कराना है। केवाईसी नहीं कराएंगे तो आपको पैसे नहीं मिलेंगे। दूसरा, आपको ई केवाईसी कराना है। ई केवाईसी कहाँ से होगा, आपका साइबर कैफे से होगा। तो ये सारे अपडेट करवा लें ताकि आपको पेंशन जो रुकी है वो आ जाए। सिर्फ रीज़न यही है, सरकार ये जानना चाहती है कि जिस व्यक्ति के हम खाते में पैसे भेज रहे हैं क्या व्यक्ति वह जीवित है कि नहीं है। तो इसकी जाँच करने के लिए, इसे जानकारी करने के लिए यहाँ पे पेंशन रोक दी जाती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको जानकारी ले लेनी है। अगर आप अभी तक ये सारे काम नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।